मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ बुलेटिन की शुरुआत करते हैं भोपाल से आ रही बड़ी खबर के साथ, जहां गोपाल भार्गव प्रोटेम स्पीकर पद की शपथ लेंगे। राजभवन में राज्यपाल मंगूभाई पटेल शपथ दिलाने वाले हैं। सुबह 11 बजे गोपाल भार्गव शपथ लेने वाले हैं। शपथ ग्रहण में सीएम डॉक्टर मोहन यादव भी शामिल होंगे। 9वीं बार रहली विधानसभा से विधायक गोपाल भार्गव जो कि आज प्रोटेम स्पीकर की शपथ लेने वाले हैं। करीब 11 बजे के आसपास ये भव्य कार्यक्रम जहां राजभवन में राज्यपाल शपथ दिलाने वाले हैं, लेकिन इस कार्यक्रम में खुद सीएम डॉक्टर मोहन यादव शिरकत करेंगे। तो सबसे बड़े विधायक के तौर पर, वरिष्ठ विधायक के तौर पर गोपाल भार्गव माने जाते हैं, जो कि आज प्रोटेम स्पीकर पद की शपथ लेने वाले हैं। भोपाल से मेरे सहयोगी शब्बीर हमारे साथ जुड़ चुके हैं। शब्बीर, देखिए यहाँ पर कल तो मंत्री मंडल की गठन से पहले खुद सीएम डॉक्टर मोहन यादव ने शपथ ली है। शपथ करने के बाद पदभार जो है वो ग्रहण किया गया, लेकिन आज जो है गोपाल भार्गव जो कि 9वीं बार रहली विधानसभा से लगातार विधायक रहे हैं, वो प्रोटेम स्पीकर की शपथ लेंगे। क्या कुछ और कितना बड़ा कार्यक्रम रहने वाला है?
हाँ बिल्कुल अलीशा, बात की जाए तो गोपाल भार्गव इस विधानसभा के सबसे वरिष्ठ विधायकों में से एक है। लगातार 9 बार के विधायकों की बात की जाए तो अभी इस बार की विधानसभा की बात की जाए तो कोई भी नहीं है लगातार 9 बार जीतने वाला। सागर के रहली से वो लगातार चुनाव जीत रहे हैं, उन्होंने कभी भी चुनाव में हार नहीं मिली है। ये तो रही गोपाल भार्गव के बारे में जानकारी, लेकिन गोपाल भार्गव को प्रोटेम स्पीकर बनाया जा रहा है। वरिष्ठता के आधार पर उनको ये जिम्मेदारी दी जाएगी। सुबह 11 बजे उनका शपथ ग्रहण होगा जो राजभवन में होगा। मंगूभाई पटेल जो मध्य प्रदेश के राज्यपाल हैं वो उनको शपथ दिलाएंगे। और शपथ दिलाने के बाद जो कयास लगाए जा रहे हैं, जो हमारे पास खबरें निकलकर सामने आ रही कि इसी महीने के आखिरी में या फिर अगले 10 दिन के अंदर अलीशा एक सत्र बुलाया जा सकता है, विधानसभा का सत्र बुलाया जा सकता है, जिसके अंदर तमाम विधायकों को विधानसभा में शपथ दिलाई जाएगी विधायकी की, और उसको वो दिलाएंगे प्रोटेम स्पीकर गोपाल भार्गव। आपको बता दें प्रोटेम स्पीकर पिछली बार की बात की जाए तो रामेश्वर शर्मा जो भोपाल के हुजूर से विधायक है उनको बनाया गया था। और होता यह है कि विधानसभा में जब विधायकों को शपथ दिलाई जाती है, विधानसभा अध्यक्ष के चुनाव के पहले बनाया जाता है प्रोटेम स्पीकर, और फिर जब विधानसभा अध्यक्ष बना दिया जाता है तो फिर प्रोटेम स्पीकर का पद स्वतः खत्म कर दिया जाता, खत्म हो जाता है। तो गोपाल भार्गव को जिम्मेदारी दी जाएगी वरिष्ठता के आधार पर। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है अलीशा कि ना ही गोपाल भार्गव को डिप्टी सीएम बनाया गया, ना सीएम बनाया गया, अब प्रोटेम स्पीकर बनाया जा रहा है, तो क्या उनको मंत्री बनाया जाएगा? इस पर बड़ा अब संशय बन गया है, क्योंकि उसकी वजह यह है कि पिछली बार गोपाल भार्गव ने काफी बड़ा मंत्रालय पीडब्ल्यूडी जैसा मंत्रालय संभाला था, लेकिन अब उनको प्रोटेम स्पीकर बनाया जा रहा है तो लग नहीं रहा है कि उनको मंत्री बनाया जा सकता है। लेकिन जिस तरीके से हमने देखा है कि चौंकाने वाले बीजेपी ने इस विधानसभा चुनाव के बाद रिजल्ट के बाद फैसले लिए हैं, तो उम्मीद यही कर सकते हैं और जो कयास लगाए जा रहे हैं कि कई वरिष्ठ विधायक इस बार कैबिनेट में से बाहर होंगे, नए चेहरे नजर आएंगे, उनमें से एक गोपाल भार्गव भी हो सकते हैं, जिस तरीके से उनको प्रोटेम स्पीकर बनाया जा रहा है।
शब्बीर, देखिए 11 बजे के आसपास एक बड़े ही कार्यक्रम का आयोजन किया गया है, जहां पर राज्यपाल जो है गोपाल भार्गव को शपथ दिलाते हुए नजर आएंगे, लेकिन कौन से और बड़े चेहरे शामिल हो सकते हैं इस समारोह में?
देखिए, बड़े चेहरों की बात की जाए तो खुद मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव शामिल होंगे। सुबह 11 बजे ये रहेगा। मोहन यादव के कार्यक्रम की बात की जाए तो लगातार उनके कार्यक्रम रहेंगे। डॉक्टर मोहन यादव के मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री के 11 बजे वो राजभवन पहुंचेंगे, जहां पर इस कार्यक्रम में शामिल होंगे। बताया जा रहा है कि दोनों डिप्टी सीएम भी इस शपथ ग्रहण समारोह में शामिल हो सकते हैं और इसके साथ साथ कई जो बीजेपी के वरिष्ठ पदाधिकारी हैं या विधायक हैं या मंत्री पद की दौड़ में शामिल हैं, वो भी राजभवन में नजर आएंगे। तो इस तरीके का पूरा ये कार्यक्रम रहेगा और करीब 10 से 15 मिनट का ये पूरा कार्यक्रम रहेगा, जिसके अंदर कई लोग शामिल होंगे। लेकिन अभी बात की जाए तो मेहमानों की लिस्ट नहीं आई, लेकिन ये साफ हो चुका है कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव, इसके अलावा दोनों डिप्टी सीएम जगदीश देवड़ा और इसके साथ साथ राजेंद्र शुक्ला भी शामिल होंगे। अलीशा।
बिल्कुल, यानी खास कार्यक्रम में मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव शिरकत करने वाले हैं। शब्बीर हमारे साथ बने रहे आगे।